अब हम घर्ब सवबाद करेंगे माता और पीता दोनों को साथ में करना है माता अपने दोनों हाथ को भूंब के उपर रखेंगे और पीता अपने राइट हैंड को मदर की भूंब पे रखेंगे और अपने दोनों आखों को आपको बंद करना है और थोड़ी देल अपने पच्चे के साथ जुड़ने की कोशिश करने है प्रिय बेटा तुमारे आने के समाचार से मैं और पूरा परिवाल बेहत खुश है तुम्हें आने के लिए शुक्रिया इस दुनिया में तेरा स्वाबत है ये पहुत सुन्दर और प्यारी जगा है तुम्हें और सुन्दर बनाने के लिए ही बेजा गया है और बेजा किस्ते हैं बगवान ने क्योंकि तुम उनका ही अंश्य हो और तुम्हें उनका काम करने के लिए ही इस दुनिया में बेजा गया है बेटा हम सब के पास एक सिमिस समय होता है और जितना भी हो कम ही होता है इस दुनिया में इतना कुछ है देखने को जानने को महसूस करने को कि तुमारे पास जो भी वक्त है वो तुम्हें काम ही लगेगा तुमारे पास थोड़ा भी वक्त नहीं है गरबाद करने को बेटां संभावनाई असिम है और तुम कुछ भी बन सकते हो कुछ भी कर सकते हो इस दुनिया को बदल सकते हो बेटां हर दिन कुछ नया करना कुछ नया सिखना और अगर किसी काम को लेकर मन में दुवीदा हो तो याद रखना ना करके पच्टाने से कई मेह तरह करके पच्टाओने क्योंकि कुछ काम करके अगर कुछ भी काम ना भी मिले तो तजुर्वा तो मिलता ही है और तजुर्वा बहुत किम्ती होता है पच्टा हर चीज का तजुर्वा करना लेकिन किसी भी चीज को आदत मत बनाना तजुर्वे तुम्हें सही और गलत का फर्त करना सिखाएंगे गलतिया करने से बचाएंगे पर गलतिया करने से डरना मत गलतिया वही करते हैं जो कुछ करते हैं अपनी गलतियों के जिम्मदारी लेना उसे सुधारना और दूसरों की गलतियों को माफ करना उन्हें उसे सुधारने का मौका देना पेटा कोई भी जान बुझकर गलतिया नहीं करता है कोई जान बुझकर बुरा बताओ भी नहीं करता है किसी की जिन्दकी में क्या चल रहा है कोई नहीं जानता इसलिए सब को वही भाग्य देना जो खुद को देते हो सबसे उतनी ही नर्वी से बर्तना चितना खुद से बर्तोगे सब की इज़त करना सब पे भुरोसा करना सब से प्यार करना इस दुन्या में प्यार की बहुत कमी है बेटा और सब को प्यार की बहुत ज़र्दत है तुम्हें भी होगी हित की चाना मत पिखाने में जिज़कना मत जिन्दगी बहुत छोटी है शर्म के लिए संकोच के लिए आये या ना आये खोल के नाचना गला फाड के गाना पेट भर के खाना और खूल के हसना और जोर से रोना सरीशे बड़े होना पर मन से नहीं जिस दिन अंदर से बच्चपन गया मासूम यद गयी उस दिन समझोँ सिंदगी गयी बविश के बारे में सोचना पर चिनका मत करना बिते दिनों को याद करना पर उन में खो मत जाना सिंदगी में कुछ अच्छे दिन भी आएंगे कुछ बूरे दिन भी अच्छे दिनों में घमण मत करना और बूरे दिनों में खताश मत होना सफन्ता की शाबाजी सिर्फ खुद को मत देना और असफन्ता का जिर्वा दूसरों पे मत ठोगना बिटा बस आगे बढ़ते जाना खुशिया बाटते जाना और यह जरूर याद रखना तुम्हें यहाँ सिर्फ एक ही कारण से बेजा गया है कि तुम इस दुन्या को और भी बहतर बना सको हाँ इसी लिए तुम्हारा जन्म हुआ है सुक कानुदों करने के लिए और दूसरों को सुखी करने के लिए तुम्हारा स्वागत है इस दुन्या में तुम्हारा स्वागत है बेटा पूरे विदै से तुम्हारा स्वागत है झाल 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 झाल